हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग व्यक्तित्व यानी बाल विकास में एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, personality यानी व्यक्तित्व। अगर आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि personality यानी व्यक्तित्व होता क्या है। तो जहाँ तक सामान्य अर्थों में हम लोग बात क्या करते हैं कि हम सामान्य अर्थों में जो व्यवहार करते हैं वो हमारे व्यक्तित्व को प्रदर्शित करता है, लेकिन व्यक्तित्व के संबंध में जो सर्वमान्य परिभाषा या सिद्धांत दिया गया है वो प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक आलपोर्ट के द्वारा दिया गया है। आलपोर्ट ने कहा था कि जो व्यक्तित्व है वो किसी सामान्य व्यक्ति के मनोशारीरिक, मनोशारीरिक का मतलब क्या होता है, इंटरनल और एक्सटर्नल यानी आंतरिक और बाह्य, मनोशारीरिक दोनों ही गुणों का एक गतिशील संगठन है। यानी जो personality है वो हमारी इंटरनल और एक्सटर्नल इन दोनों ही ट्रेट्स का एक डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन है। यहाँ पे गत्यात्मक या गतिशील का मतलब लगातार चलने से नहीं होता है, बल्कि गत्यात्मक संगठन का मतलब होता है एक ऐसी प्रक्रिया जो समय, समाज और परिस्थितियों के अनुसार निरंतर परिवर्तनशील होती है। अर्थात व्यक्तित्व क्या है, एक सामान्य व्यक्ति के आंतरिक और बाह्य इन दोनों ही प्रकार के गुणों का एक समन्वय है जो उसके व्यवहार के द्वारा परिलक्षित होता है। ठीक है, अब बात आती है कि व्यक्तित्व के प्रकार क्या होते हैं या व्यक्तित्व में कौन-कौन से गुण होते हैं। तो सबसे पहले हम व्यक्तित्व की प्रकृति के बारे में जानेंगे कि आखिर व्यक्तित्व में हमने किन-किन चीज़ों को शामिल किया है। तो यहाँ पे पॉइंट्स में मैंने लिखा है छोटे शब्दों में कि व्यक्तित्व की प्रकृति कैसी होती है, ऑर्गेनाइज्ड यानी संगठनात्मक तथा गत्यात्मक यानी डायनामिक होती है। यानी जब दोनों हमारे एक साथ काम करते हैं और समय, समाज और परिस्थितियों के अनुसार हमारे आंतरिक और बाह्य दोनों ही गुण हमेशा कैसे रहते हैं, गतिशील रहते हैं। दूसरा क्या है, इसमें आंतरिक और बाह्य दोनों गुणों का समावेश है। यानी personality केवल हमारे कपड़े, बातचीत या व्यवहार से ही नहीं झलकती है, बल्कि personality में हमारी सोच, हमारा व्यवहार, ठीक है, तो हमारी इच्छाएं, इन सभी चीज़ों को हमारी personality में शामिल किया गया है। यानी हमारे ड्रेसिंग सेंस, हमारा बातचीत का तरीका, हमारे हाव भाव, हमारे विचार, हमारा व्यवहार, ये सारी चीज़ें personality में इंक्लूड होती हैं। थर्ड पॉइंट क्या लिखा है, व्यक्तित्व वातावरण के साथ समायोजन करने में दिखाई देता है। यानी एक डायनामिक personality या एक ऑर्गेनाइज्ड personality वही होती है जिसका प्रयोग करके हम किसी भी परिवेश के साथ या किसी भी इन्वायरमेंट के साथ आसानी से एडजस्ट कर लेते हैं। तो ये थी आपकी व्यक्तित्व की कुछ विशेषताएं या व्यक्तित्व की जो प्रकृति है। अब बात आती है कि जो व्यक्तित्व होता है वो कितने प्रकार का होता है। तो हमारे यहाँ कई सारे मनोवैज्ञानिकों ने अलग-अलग तरीके से personality के टाइप्स बताए हैं, जिनमें से पहला है शरीर रचना प्रकार यानी कॉन्स्टिट्यूशनल टाइप ऑफ personality, ठीक है, यानी शारीरिक संरचना और बनावट के आधार पर व्यक्तित्व के प्रकार का विभाजन प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक क्रेचमर, या इनको इंग्लिश में क्रैशमर होता है स्पेलिंग, तो क्रेचमर या क्रैशमर ने किया था। इन्होंने व्यक्तित्व को तीन प्रकार का माना, यानी शारीरिक संरचना या बनावट के आधार पर क्रेचमर ने personality को तीन टाइप्स में डिवाइड किया है। पहला क्या है? लंबकाय, जिसको हम लोग एस्थेनिक बोलते हैं। दूसरा है सुडौलकाय यानी एथलेटिक होता है, और तीसरा क्या है? गोलकाय यानी पाइकनिक होता है। तो कई बार ऐसे भी आपका क्वेश्चन पूछते हैं कि व्यक्तित्व के शरीर रचना प्रकार, प्रकार के प्रवर्तक कौन थे, तो हम ऑप्शन में क्रेचमर लगाएंगे या क्रेचमर या क्रैशमर लगाएंगे। थोड़ा सा आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। एक थ्योरी भी है शरीर रचना सिद्धांत, तो जो थ्योरी दी है कॉन्स्टिट्यूशनल टाइप ऑफ personality की, उसके जो प्रवर्तक थे वो शेल्डन थे, जबकि शरीर रचना प्रकार के जो प्रवर्तक है वो क्रेचमर है। यानी अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि व्यक्तित्व का शरीर रचना सिद्धांत किसने दिया है, तो जो थ्योरी थी वो किसकी थी? शेल्डन की, जबकि शरीर रचना जो प्रकार है उसके प्रवर्तक कौन है? क्रेचमर है। और इन्होंने बॉडी के स्ट्रक्चर के आधार पर personality को तीन टाइप की माना है, लंबकाय, सुडौलकाय और गोलकाय। दूसरा जो टाइप ऑफ personality है वो है सामाजिक प्रकार या सामाजिक अंतःक्रिया प्रकार, यानी जैसे जैसे हमें, हम अपने समाज के साथ इंटरैक्ट होते हैं, लोगों के साथ तालमेल बनाते हैं, लोगों से बातचीत करते हैं, तो उसमें जो हमारी personality दिखाई देती है उसको हम शरीर सामाजिक प्रकार या सामाजिक अंतःक्रिया प्रकार कहते हैं, ठीक है। तो सामाजिक अंतःक्रिया प्रकार के जो प्रवर्तक थे वो जुंग, कहीं कहीं पर जे को साइलेंट रखा गया तो इसको युंग भी कहा जाता है। यानी सामाजिक अंतःक्रिया प्रकार के प्रवर्तक कौन थे? जुंग और युंग। तो इन्होंने भी personality को तीन भागों में विभाजित किया है। पहला कौन सा है? अंतर्मुखी यानी इंट्रोवर्ट, दूसरा है बहिर्मुखी एक्सट्रोवर्ट, और तीसरा है उभयमुखी यानी एम्बीवर्ट। तो आपने देखा भी होगा कि जैसे ही हम अपने समाज के लोगों से बातचीत करते हैं, घुलते मिलते हैं, तो हमें कई टाइप के लोग दिखाई देते हैं। कुछ लोग बहुत गुमसुम से, क्लास में भी आपने देखा है कि बहुत सारे बच्चे बिल्कुल गुमसुम से होते हैं, बहुत कम बोलते हैं, वो थोड़ा इंट्रोवर्ट टाइप के होते हैं। कुछ लोग बहुत ज़्यादा कुछ पूछो या ना पूछो अपने आप लोगों से व्यवहार बना लेते हैं, वो लोग बहिर्मुखी टाइप के होते हैं। और कुछ उन दोनों के बीच के होते हैं, एम्बीवर्ट होते हैं, यानी आवश्यकता पड़ने पर बातचीत करते हैं और आवश्यकता पड़ने पर थोड़ा सा शांत रहते हैं, ठीक है।
इसके बाद व्यक्तित्व का हमारा जो तीसरा प्रकार या तीसरा दृष्टिकोण है वो है मूल्य दृष्टिकोण, यानी value type of personality. Actually मूल्यों की अगर हम बात करें तो मूल्य का मतलब होता है कि समाज के द्वारा जीवन जीने के लिए जो नियम या मानदंड बनाए गए हैं और जिन मानदंडों को हम स्वीकार करके अपनी लाइफ में फॉलो करते हैं वो हमारे क्या होते हैं, लाइफ वैल्यूज़ यानी जीवन मूल्य होते हैं। तो मूल्यों के आधार पर व्यक्तित्व के प्रकार का जो विभाजन किया था वो स्प्रैंगर तथा कहीं-कहीं पर स्प्रेंजर भी मिलता है। एक्चुअली ये इंग्लिश और हिंदी का वर्जन है, तो दोनों नाम मैंने लिखे हुए हैं, स्प्रैंगर या स्प्रेंजर ने किया था। और इन्होंने व्यक्तित्व को छह भागों में विभाजित किया, यानी इन्होंने कहा कि जो पर्सनालिटी होती है वो सिक्स टाइप की होती है। कौन सी है? पहली सैद्धांतिक यानी थ्योरेटिकल, दूसरी क्या है आर्थिक यानी इकोनॉमिकल, तीसरी है आपकी धार्मिक यानी रिलीजियस, चौथी है सामाजिक यानी सोशल, पांचवी है राजनीतिक यानी पॉलिटिकल, और छठा जो टाइप है वो है कलात्मक यानी एस्थेटिकल। एक्चुअली ये क्राइटेरिया ये दिया हुआ है कि कुछ लोग क्या होते हैं कि अपने लाइफ में बड़े थ्योरेटिकल होते हैं, सैद्धांतिक होते हैं, यानी उन्होंने हर चीज़ को या हर काम को करने का या जीवन जीने का एक तरीका या सिद्धांत बना रखा है और वो आसानी से अपने सिद्धांतों के साथ समझौता नहीं करते हैं। दूसरे क्या होते हैं, आर्थिक प्रकृति के लोग होते हैं, यानी जिनको पैसे के आगे कोई चीज़ दिखाई नहीं देती, यानी धन के लिए वो कोई भी कार्य कर सकते हैं, यानी सबसे ज़्यादा उनके लाइफ में जो इम्पोर्टेंस रखता है वो आपका पैसा रखता है। तीसरा जो टाइप दिया वो धार्मिक, आपने देखा होगा बहुत सारे लोग धार्मिक प्रकृति के होते हैं, जैसे आजकल आप टीवी सीरियल्स में देख ही रहे हैं, इतने सारे बाबा हैं, प्रवचन करने वाले लोग हैं, कथावाचक हैं, लोग इनको कितना महत्व देते हैं, कितनी इंपॉर्टेंस देते हैं। इसका मतलब उनकी लाइफ की जो पर्सनालिटी है वो थोड़ा सा धार्मिक प्रकृति की है, यानी रिलीजियस टाइप की है, ठीक है। इसके बाद चौथे नंबर पर हमारे आते हैं राजनैतिक, पॉलिटिकल। आपने देखा होगा कि कुछ लोग पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं, यानी राजनैतिक प्रकृति होती है, यानी अपने घर में भी और बाहर भी वो एन केन प्रकारेण अपने कार्य को हल करने की योग्यता रखते हैं। चौथे नंबर पर आता है हमारा सामाजिक, सोशल टाइप के लोग होते हैं। आपने देखा होगा कुछ लोग समाज में बहुत अच्छे अच्छे कार्यों में जाते हैं, लोगों से ज़्यादा घुलते मिलते, सबसे अपना व्यवहार रखते हैं, यानी उनका जो सोशल का दायरा होता है वो बहुत बड़ा होता है। छठे नंबर पर आता है कलात्मक, यानी जो प्रकृति प्रेमी होते हैं, जो लेखक होते हैं, जो कवितावाचक होते हैं, जो सौंदर्य में या प्रकृति की निर्माण में बहुत अधिक विश्वास रखते हैं, ऐसे लोगों की जो प्रकृति होती है वो कलात्मक होती है। तो मूल्य दृष्टिकोण के आधार पर स्प्रैंगर ने क्या कहा है कि जो व्यक्तित्व होती है उसके हमारे छह प्रकार माने गए हैं। ये टॉपिक अभी यहाँ से आधा है। नेक्स्ट वीडियो में हम व्यक्तित्व के सिद्धांतों पर चर्चा करेंगे, यानी व्यक्तित्व के सिद्धांत क्या है और इन सिद्धांतों के प्रवर्तक कौन है या इसमें क्या कहा गया है। तब तक के लिए thank you very much.